सब्सक्राइब किजिए टेक्निकल सपोर्ट चानल को और बिल आइकॉन को दबाईए लेटेस टेक्निकलाज वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो नमस्कार मैं हूँ गनेश और आप देखरे टेक्निकल सपोर्ट चानल हमारे चानल में आपका बहुत बहुत सौगत है दोस्तो मोबाईल में बैटरी कितनी इंपोर्टन होती है यह आप सब जानते है बैटरी डिच्चार्ज हो जाए तो मोबाईल कुछ भी कामका नह होता बहुत लोग बैटरी जल्दी डिच्चार्ज होने के प्राबलम से परेशान है लेकिन कि आप जानते है कि बैटरी चार्जिंग करते वक्त आप जो गलतिया करते है उसी कारण आपके मोबाईल की बैटरी जल्दी खराब हो जाती है तो चले जानते है वो कौन सी गलति वीडियो तो उसका नूटिपिक्टेशन सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे रेट कलर का सबस्क्राइब बटन है उस पर क्लिक करें और बाजू में घंटी का आइकॉन दिख रहा है उस पर भी क्लिक करना ना भूले दोस्तो कुछ लोग मोबाईल पूरा डिस्चार्ज होने के बाद ही चार्जिंग करते हैं लेकिन ऐसा बिलकुल ना करें 15 से 25 परशंट तक के बैटरी होते ही मोबाईल चार्जिंग पर लगा दे और दोस्तो मोबाईल उसी ओरिजनल चार्जर से चार्ज करें जो मोबाईल के साथ आपको मिला है या किसी ब्रैंडेट चार्जर से ये चार्ज करें गलती से भी लोकल चार्जर का यूज ना करें मोबाइल चार्जिंग करते वक्त मोबाइल केस या कहर को निकाल दे ताकि चार्जिंग करते वक्त बैटरी कुल रहे इससे क्या होगा कि आपकी बैटरी हीट नहीं होगी और जल्दी चार्ज भी हो जाएगी और दोस्तो अक्सर लोग रात को मोबाईल चार्जिंग पर लगा कर सो जाते हैं लेकिन यह गलती बार बार ना करे बैटरी को कभी भी 90% के उपर चार्ज ना करे अगर यह गलती आप हर रोज करते है, मोबाइल चार्जिंग पर लगा कर सो जाते है, तो बार-बार बैटरी ओर चार्ज होने के कारण बैटरी फुल जाती है, और जल्दी खराब हो जाती है, और मोबाइल में भी हीटिंग प्रॉब्लेम शुरू हो जाती है, कुछ लोग फा अना जी लगती है, वो बैटरी से ही मिलती है, तो चार्जिंग की स्पीड और भी स्लो हो जाती है, अगर आपको बैटरी फास्ट चार्ज करना है, तो आपके मोबाइल में फ्लाइट मोड अन कर दीजे, और फिर चार्ज करे, या अपने मोबाइल को स्वीट चॉप कर पिर चार्ज करें तो दोस्तों यह जरूरि टिप्स का यूस करोगे तो आपके ममबाइल की बैटरी की हेल्प भी अच्छ रहेगी उजो की लाइब भी बढ़ेगी तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें जानकरी अच्छ लगी तो अपने दोस्तों से शेयर करे अईशी लेटेस्ट इंपोर्टन जानकरी पाने के लिए हमारे टेक्निकल सपोर्ट चानल को सब्सक्राइब जरूर करे ध्यांक्स फॉर वाचिंग जैहिन